अब हम चलते हैं थोड़ा हेजलो को पढ़ लेते हैं। ना what do you mean by Hess's law? Hess ये कहता है भैया सीधी सी बात है, तुमने किसी केमिकल रिएक्शन को ए से बी एक ही स्टेप में निपटाया तो उसमें जितना हीट कंटेंट रिक्वायर्ड है या जितनी भी हीट यूज हुई है, जितनी एनर्जी यूज हुई है, आप उसको चाहे चार स्टेप में कर लो। पहले तुम ए से सी बनाओ, सी से तुम डी बनाओ, डी से तुम बी बनाओ, चाहे तुम ऐसे कर लो। तो यहाँ पर जितनी भी हीट या एनर्जी रिक्वायर्ड है, E one, E two, E three, अगर आप डायरेक्टली ए से बी में जाते हो ना, इसको बोलेंगे ई, तो ये बराबर ही होगी। ये कहता है कि तुम चाहे अब ये कहता है कि भैया किसी केमिकल रिएक्शन में ए से बी में डायरेक्टली चले जाओ या ए से बी में आप घूम के जाओ, ए से सी बनाओ, सी से तुम डी बनाओ, डी से बी बनाओ, ये ना यहाँ से यूँ जाने पर जो एनर्जी लगेगी और यहाँ से यहाँ जाने पर जो एनर्जी लगेगी बराबर ही होगी। इसी को हेजलो कहते हैं। समझो जरा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप मान लो ए से डी बना रहे हो और आप घूम के जाते हो, पहले ए से बी बनाते हो, फिर बी से सी बनाते हो, फिर सी से डी बना रहे हो, इन दैट केस जो डेल्टा एच की वैल्यू है ना जो ऊपर दी है, ए से डी में लगने वाला एंथैल्पी, वो किसके बराबर होगा? Delta H one plus delta H two plus delta H three के बराबर होगा। इसी को हेजलो कहते हैं। बहुत सिंपल है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनना, दैट्स वेरी इजी। यहाँ पर जो हीट कंटेंट, जब कार्बन पानी से रिएक्ट करता है तो CO2 और यहाँ पर हाइड्रोजन गैस जो बना रहा है उसमें जो 90.1 किलो जूल एनर्जी यूज हो रही है। अब आप इसको घुमा के ले लो भले, घुमा के का क्या मतलब है? घुमा के का मतलब इसका जरा आप नीचे एग्जाम्पल के तौर पे देखो, अगर आप इसको यूँ जाते हो घूम के, आप डायरेक्टली भी जा सकते हो। देखो carbon plus hydrogen plus oxygen, आप डायरेक्टली भी यूँ जा सकते थे, समझ में आ गया, जहाँ पर हीट कंटेंट है ये। अगर आप घूम के जाना चाहो तो पहले आप यहाँ से यहाँ जाओ, फिर यहाँ से यहाँ जाओ, समझ में आ गया, तो बराबर ही होगा। जरा आप चेक कर लो, मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, रुको मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर है ना लिखा थोड़ा उल्टा हुआ है। देखो अगर मैं कार्बन की और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के आपस में रिएक्शन कराऊं और सीधे ये बनाऊँ ये, तो हीट कंटेंट कितना है, माइनस तीन सौ तिरानवे। अब मैं घूम के जाता हूँ, मैं पहले ये बनाता हूँ फिर मैं ये बनाता हूँ, तो हीट कंटेंट कितना है, ये और ये। तो बेटा इन दोनों को जोड़ो, जब आप इन दोनों को जोड़ोगे तो वो इसके बराबर ही आएगा। यही है हेजलो, समझ में आया? हेजलो का मतलब होता है तुम चाहे सीधे रास्ते से जाओ, तुम ए से बी बना रहे हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो एनर्जी यहाँ यूज होगी, चाहे तुम ए से डी बनाओ, डी से तुम सी बनाओ और सी से बी बनाओ, तो जो एनर्जी यहाँ यूज हो रही है वो बराबर ही होगी। समझ में आ गया? इसी को हेजलो कहते हैं। Is it clear to all of you? बहुत बढ़िया। तो फाइनली गाइस हमारा थर्मोडायनामिक वाला पार्ट खत्म।